आज मैं आपको एक ऐसी खूबसूरत एवरग्रीन बेल के बारे में, वाइन के बारे में बताऊंगी कि जिसकी कटिंग इस मौसम में, मॉनसून में लगाते ही फटाफट तैयार हो जाती है। चाहे तो आप जिस टाइम लगाते हो तो मुझे लगता है उसी टाइम से वो लगना शुरू हो जाती है। एक ही दिन कह लो, चाहे दो दिन कह लो, फटाफट कह लो, तो झट से वो तैयार हो जाती है। तो ना उसकी कोई केयर ख़ास करनी पड़ती है। नमस्कार जी, मैं मंजू। आज मैं आपको एक बहुत ही खूबसूरत हरे भरे पत्ते जो जिसके साल भर बने रहते हैं, और चाहे आप उसको क्यारियों में लगाओ, चाहे आप हैंगिंग पोट में लगाओ, अगर छोटे पोट में लगाते हो, हैंगिंग पोट में लगाते हैं तो उसमें भी वो बड़ी खूबसूरत लगती है और छोटे साइज़ की रहती है। अगर आप चाहते हैं हाँ फूल भी उसमें ज़रूरत है कि फूल आए तो फिर उसको जब आपकी बेल चलने लग पड़े तो उसे फिर धूप खूब अच्छी चाहिए, खूब धूप अच्छी मिलेगी तो फिर उसमें फ्लावर्स भी आते हैं। तो मैंने कौन सी बेल जो लगाई है जो फटाफट चल पड़ी है, दो दिन में ही पौधा बन के तैयार हो गया, तो वो कौन सा पौधा है तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। मेरे ख्याल से आपको वो पसंद आएगा। और मेरे बहन भाई जो उसे लगाना चाहते हैं, ख़ास करके इस मौसम में, मॉनसून में, जो कि उसकी रूट्स जो अभी बेल पे अपने आप ही इस मौसम में बनना शुरू हो जाती हैं, क्योंकि मौसम ऐसा है, मौसम में खूब सारी ह्यूमिडिटी है, मॉइस्चर है मौसम में कुदरती तौर पे, तो इस टाइम जो बहुत जल्दी और अच्छे से वो चलना शुरू हो जाती हैं और कोई ख़ास केयर नहीं करनी पड़ती। तो चलिए आगे हम करते हैं इसके बारे में बात। हाँ, तो मैं ये जिस पौधे की हैंगिंग जो प्लांट की बात कर रही हूँ वो ये स्वीट पोटैटो वाइन, शकरकंदी की बेल। तो ये देखिए अपने आप ही इस टाइम ये इसकी रूट्स, ये छोटी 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 रूट्स जो बनी हुई हैं, बस यही कहीं से आप इसे ऐसे तोड़ो और मिट्टी में जहाँ कहीं भी लगाना चाहते हैं, चाहे क्यारी में चाहे पोट में लगाना चाहते हैं, तो आप इसको बस दबा देना इसको, पर छाया वाली जगह में रखना, तो दूसरे दिन ही देखा पौधा तैयार हो जाता है। ये छोटे छोटे रूट्स तो यहाँ कहीं दीवार के साथ ये टच करती हैं, इकट्ठी ये झुंड में रहती हैं, बारिश का पानी पड़ता है, दीवार में नमी रहती है, तो इनमें रूट्स एकदम से बन जाती हैं और एकदम से ये जो लग जाता है पौधा। तो वो तैयार पौधा भी मैं आपको नीचे वाले गार्डन में दिखाऊंगी हैंगिंग पोट में। तो छाया वाली जगह में रखना है, अगर धूप में रखोगे तो फिर ये कटिंग जो हमारी सूख जाएगी और चलने के चांसेस फिर कम होते हैं। तो छाया वाली जगह में चलने तक इसे रखना है, तो फिर बाद में तो कहीं भी आप रख सकते हैं। तो ये देखा कितना आसान है। तो लगाना उसी तरीके से है, जैसे मैंने कल वीडियो बनाया था और ड्रेसिना के प्लांट्स ग्रो करना उनकी कटिंग सिखाया था, बस बिल्कुल वैसे। इसको मिट्टी के ऊपर रखो, पोट में भर दो या कहीं भी क्यारी में, और ऊपर इसके मिट्टी डाल दो, चाहे सेंटर में डाल दो, चाहे इसको दबा दो, कैसे भी। मैंने तो ऐसे रख के और ऊपर मिट्टी डाल दी थी। तो ये है दो दिन में हमारा ये पौधा तैयार हो जाता है। तो दूसरे दिन भी ये बिल्कुल हरा भरा दिख रहा था, कोई मुरझाया नहीं, कुछ नहीं। बस मैंने जो इसको हैंग किया रखा है हैंगिंग पोट में, वो बिल्कुल ऐसी जगह है जहाँ पे बिल्कुल भी धूप नहीं पड़ती है, पर खुला वातावरण जैसे हवा वगैरह ये खुली रहती है। तो अब वो मेरे ख्याल से खूब अच्छे से वो चलने लगा है। तो अभी तीन चार दिन ही हुए हैं उसे लगाए हुए। तो चलो मैं इसे ये छोटी सी जो बोतल है इसी में ही लगा देती हूँ। ये छोटी मुझे काम नहीं करने देती। ये मेरी कैट है ना, बस इधर ही बैठ गई है। ये ये बोलती मुझे खारिश करो। ऐसे रख के बस ऐसे रखना है आराम से, और ऊपर जो है मिट्टी आपने दे देनी है। तो मिट्टी मैंने ये बैंगन की बहुत तैयार की है, एक बैंगन ट्रांसप्लांट किया है, तो यहाँ की अच्छी भुरभुरी मिट्टी है, तो ये मैं दे देती हूँ, उसमें मैं फिर डाल दूँगी। तो ऐसे डाल देनी है बस मिट्टी, ये इस तरह से ये झटक दी, और मिट्टी को मॉइस्ट ही रखना है इसकी मिट्टी को, और छाया वाली जगह में। तो बस अब मैंने पानी दे देना इसमें। ये लग गई हमारी बेल, जो रूट्स बनी थी ये दब गई हैं इसमें, छोटी सी इसमें जो बोतल में बिल्कुल छोटी सी है ये। ये ये देखिए इतनी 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 की बोतल है ये, छोटा सा हिस्सा, छोटी छोटी। हम्म हम्म मेरा बेटा क्या कर रहा है? हम्म नींद आ रही है? तो ये देखा इन्हें ग्रो करना कितना आसान है। अब दूसरे वाला पौधा भी मैं तैयार आपको दिखाती हूँ, जिस पौधे को कि मैंने दो दिन में तैयार किया है। तो अगर आप हैंगिंग पोट में छोटे से पोट में लगाओगे तो इस बेल का साइज़ छोटा ही रहेगा, पर फूल उसमें भी आते हैं। और बड़े क्यारी में या कहीं बड़ी जगह में लगाते हो तो फिर ये बेल बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ये मेरी शकरकंदी की बेल वही है जो मैंने एक हैंगिंग पोट में एक बारी शकरकंदी लगाई थी, तो लगाने का तरीका भी बताया था। तो वही बेल जो मैंने उखाड़ के शकरकंदी ऐसे ही पोट में रख दी थी, तो उसी में पौधा जो हरा भरा हो गया और बड़ा तैयार हो गया। तो बोलने का मतलब ये है कि ये जो स्वीट पोटैटो है ये बड़ा ही हार्डी प्लांट है, आराम से कहीं भी चल पड़ता है। बस आप इसे जहाँ कहीं भी लगाना चाहें लगा लीजिए। और दूसरी बात, हमारे यहाँ जो गर्मियों में इस बारी 49 डिग्री तक टेम्परेचर रहा, मैंने कोई भी नेट नहीं लगाया, तो भी ये मेरा बेल अपने आप ही आराम से अच्छे से चलती रही। बस ज़रूरत भर का जो मैंने इसे पानी दिया है। साथ में आपने मेरे गार्डन के ब्यूटीफुल फ्लावर्स भी देख लिए।
ये मैंने चेरी टमाटोज़ जो लास्ट टाइम ग्रो किए थे उसी के सीड इस बार डाल दिए थे, तो ये इनमें फूल आना भी स्टार्ट हो चुका है। हाँ, तो मैं जिस हैंगिंग पोट की बात कर रही थी तो वो इसमें छोटे से पोट में मैंने ये बेल जो लगा रखी हुई है। तो मैंने डेट तो नोट नहीं की थी, तो मेरे ख्याल से मेरे ख्याल चार दिन ही हुए होंगे इसको या पाँच हुए होंगे ऐसे। तो दूसरे दिन ही जैसे मैंने नीचे इसको ले आई थी, लगाई तो ऊपर थी, फिर नीचे पोट को ले आई थी और छाया में रख दिया था। तो खुला वातावरण मिलना चाहिए और जब लगाओ तो रूट इसकी डैमेज ना हो, आराम से रखे, फिर ऊपर धीरे से मिट्टी डाल देना। बोतल तो वो छोटी सी ना, तो मेरे को दबानी पड़ी बेल ऐसे करके, वो भी आराम से लगेगी। बट ये देखिए, ये भी रूट्स ये बन रही हैं, ये छोटी छोटी ये रूट्स आ रही हैं। तो बहुत ही जल्दी ये परमानेंट जो फूलों की बेल है हमारी, मैं तो फूलों के कारण इसे, हरे पत्तों के कारण इसे लगाती हूँ, एवरग्रीन बेल, और पूरा साल भर ये हरी भरी रहती है। तो ये देखा कितनी ही ब्यूटीफुल और बहुत ही जल्दी। तो मैंने कैसी जगह में इसको रखा, टांगा, इसको दिखाती हूँ। जैसे ये मेरे घर का जो गेट है आगे की तरफ का, तो इस तरफ ये देखिए पूरी हवा आ रही है, खुली हवा आ रही है। और इस तरह से ये, इस तरह से बस ऐसे मैंने इसको हैंग कर दिया है। ये यहाँ पे हैंग कर दिया है मैंने ना, कील के ऊपर इस तरह से ये हैंग कर दिया है और ऐसे ये गेट आ रहा है। पूरा खुला वातावरण, खुली हवा मिलनी चाहिए। तो धूप तो नहीं इसको आ रही थी और छाया बिल्कुल है, पर खुली हवा जैसे ये है। तो जब ये बेल आपकी पूरी अच्छी तरह से चलने लग पड़े और मेरी बेल चल पड़ी है, तो ये तो जिस दिन लगाई उसी दिन मुझे लगा इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ा। दूसरे दिन भी मुझे अच्छी हालत में ही दिखी, तो ज़्यादा वो नहीं लगा मुझे कुछ भी। ह्यूमिडिटी खूब सारी हो रही हो और बारिश वगैरह का मौसम ऐसा हो, बादल वगैरह, तो ये बहुत जल्दी और बहुत अच्छी तरह से चलते हैं। तो इसकी कटिंग लगाने में जो पत्तों को, ये बस नीचे का ही एक पीला पत्ता है और कोई नहीं है, वो भी ठीक है। सॉरी, ये भी नहीं, कोई भी नहीं ख़राब पत्ता, ये तो मनी प्लांट का ऊपर से कहीं से गिर गया होगा पत्ता, ये तो अलग है। कोई भी पत्ता डैमेज नहीं हुआ, सब का सब बढ़िया है। कटिंग लगाते ही फटाफट चलने वाली इस बेल को आप अपने गार्डन में ज़रूर ग्रो करें, चाहे क्यारी में लगाएं तो खूब लंबी बढ़ जाएगी और पॉट में छोटे में लगाओगे तो छोटी रहेगी, पर फूल इसमें ज़रूर आते हैं, चाहे छोटी बेल रहे चाहे बड़ी रहे। इसी के साथ नमस्ते जी, शुक्रिया।